बच्चों, इस वीडियो में प्लस टू क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number six application of derivative के एक्सरसाइज 6.4 कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन के पार्ट नंबर 13, 14 एंड 15 करेंगे हम इसमें। देखिए 13 में हमारे पास क्या दिया हुआ है, 81.5 की पावर वन अपॉन फोर, मीन्स हमें फंक्शन की जो वैल्यू है लेट आइडेंटिफाई हमने कर लिया f x is equal to x raise to power one upon four, और यहाँ से अगर हम डेरिवेटिव लेंगे इसका डिफ्रेंसिएशन, वो one upon four x raise to power three upon four हो जाएगा। ठीक है, f of x plus delta x is approximate f of x plus delta x into f dash x, means x plus delta x raise to power one upon four is approximate f x. F x की वैल्यू हमारे पास क्या है, x raise to power one upon four plus delta x into f dash x की वैल्यू होगी four into x raise to power three upon four हो गया। ठीक है, अब हमने क्या करना है, परफेक्टनेस ढूंढनी है। टेकिंग अब फोर में एक्स एटी वन हम पहले भी कर चुके हैं, ये एटी वन जो है थ्री की पावर फोर होता है, तो हमने एक्स की वैल्यू ले ली eighty one and delta x, आप इसमें से माइनस करेंगे तो 0.5 बचेगा, डेल्टा एक्स हमारा 0.5 हो गया। इसमें वैल्यू पुट करेंगे 81 plus zero point five raise to power one upon four approximated x eighty one की power one upon four plus delta x mean zero point five, four into eighty one की power three upon four, approximated eighty one point five की पावर वन अपॉन फोर किसके अप्रोक्सीमेटेड होगी हमारी 81, ये थ्री की पावर फोर है तो यहाँ से वैल्यू थ्री हो गया, plus zero point five divided by four into three की power four into three four, power three by four है, फोर से फोर कैंसिल हो गया, थ्री की power three means twenty seven, twenty seven into four one twenty eight हो गया। तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू क्या हो जाएगी, approximated three plus zero point five divided by hundred and eight, hundred and eight हो गया। तो आपने क्या करना है, <clears throat> सॉरी ज़ीरो पॉइंट फाइव हम क्या करें, अगर मैं इसको टू से डिवाइड टू से मल्टीप्लाई कर दूं, ऊपर हमारा वन हो गया, ऊपर वन हो गया, नीचे टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, मीन्स आपने वन को टू हंड्रेड सिक्सटीन से डिवाइड करना है। तो पॉइंट लग गया, ज़ीरो छोटा हो गया हमारे पास, एक ज़ीरो लगा के एक ज़ीरो और हम इंट्रोड्यूस करते हैं, फिर ज़ीरो थाउजेंड पे हमारे पास कितने पे जाएगा, ये तकरीबन हमारा जाएगा फोर पे, तो फोर हो गया, sixty four, eight sixty four, thirty six, one thirty six, zero, इसके बाद हम, अ, कितने पे जाएगा ये हमारे पास 6 1 2 9 6, तो 0.046, अगर हम इसको छोड़ें तो 0.05 हम अप्रोक्सीमेशन में ले सकते हैं। अप्रोक्सीमेशन 3 प्लस 0.0046 ले लीजिए, अगर हम यहाँ तक लेना चाहते हैं तो वैल्यू आ जाएगी 3.0046, और अगर आप इसको छोड़ेंगे तो ये वैल्यू 3.005 हो जाएगी। ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, अब हम 14 पार्ट करते हैं। 14 में हमारे पास let y f x is equal to x raise to power three by two हो गया। यहाँ से f dash x, f dash x की वैल्यू पावर नीचे आ गई three by two into x raise to power minus one करोगे तो वन बाई टू बचेगा। ठीक है, ये हो गया इसका differentiation. So f of x plus delta x approximated f of x plus delta x into f dash x हो गया। So x plus delta x raise to power three by two approximated होगा f x, x raise to power three by two plus delta x into f dash x की value three by two x raise to power one upon two. अब यहाँ पे हमारे पास अप्रोक्सीमेटेड, देखिए हमने वन अपॉन टू वाली जो वैल्यू वो ख़त्म करनी है, तो हम क्या ले सकते हैं, 4 ले सकते हैं। Taking x is equal to four, x is equal to four, तो इसमें से जब आप ये माइनस करेंगे four point zero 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 three point nine six eight two three zero zero point zero three two आपका आंसर आ जाएगा। किस में आएगा, माइनस में। सो डेल्टा एक्स की value minus zero point zero three two हो जाएगा। इसमें वैल्यू पुट करेंगे, इसका three by two approximated four की power three by two plus delta x की वैल्यू माइनस का zero point zero three two into three by two x, x हमारे पास क्या है, four raise to power, four raise to power one upon two हो गया। ये हो गया थ्री पॉइंट नाइन सिक्स एट की पावर थ्री बाई टू, ये हमारे पास four means two raise to power two की पावर थ्री बाई टू करेंगे, ये कैंसिल हो गया, टू की पावर कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, टू की पावर थ्री हमारे पास क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया हमारा एट, माइनस हो जाएगा क्योंकि माइनस का निशान है।
अब 4 की power, uh, 0.032 into three by two, four की power one by two means two, two से टू कैंसिल हो गया। अप्रोक्सीमेटेड एट माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे zero point zero nine six, minus कर दीजिए ten four nine zero nine, seven point nine zero four is your approximated value of three point nine six eight के पावर थ्री बाई टू। ठीक है, बहुत ही आसान सा था। चलिए अब इसका लास्ट पार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का लास्ट पार्ट है thirty two point one five raise to power one upon five. Let y is equal to f x, हमने ले लिया x raise to power one upon five. यहाँ से एफ डैश एक्स हमारा क्या बनेगा, one upon five into x raise to power नीचे ही हो जाए four upon five, one upon five x raise to power four upon five हो गया। ठीक है, अब f of x plus delta x की वैल्यू अप्रोक्सीमेशन में किसके इक्वल बताई हमने, f of x plus delta x into f dash x, means x plus delta x raise to power one upon five approximated f x, f x की value x raise to power one upon five plus delta x into f dash x हमारे पास है five into x raise to power four upon five. अब हमें यहाँ पे ढूंढना है परफेक्टनेस एक्स की, टेकिंग अब फिफ्थ रूट में मीन्स 5 पावर में अगर हम ढूंढें 32, 2 की पावर 5 होता है, तो हमने x को ले लिया 32, सो डेल्टा x हमारा क्या बचेगा, इसमें से घटाएंगे तो 0.15 ही बचेगा, हो गया। यहाँ पे वैल्यू कर, पुट कर दीजिए 32 plus 0.15 raise to power one upon five approximated 32 raise to power one upon five plus delta x हमारा 0.15 है, 5 into thirty two raise to power four upon five. So ये वैल्यू होगी हमारी thirty two point one five raise to power one upon five approximated 32 जो है वो 2 रेज टू पावर 5 को वन अपॉन फाइव करेंगे तो ये वैल्यू हमारे पास हो गया 2 plus 0.15 divided by 2 divided by 5 into 5 into thirty two raise to power four upon five है। अगर मैं यहाँ पे फोर अपॉन फाइव लेता तो फाइव से फाइव कैंसिल होकर टू की पावर फोर हो जाएगा, और टू की पावर फोर टू प्लस टू की पावर फोर मतलब क्या होता है, एट हो गया, सिक्सटीन हो गया, sixteen into five eighty, so zero point one five divided by eighty हो गया। आपने डिवाइड करना है ज़ीरो पॉइंट, अगर मैं इस ज़ीरो के नाम का पॉइंट लगाऊं तो zero point zero one five divided by eight करना है, तो अप्रोक्सीमेट हो जाएगा two plus zero point zero zero, यहाँ पे अभी भी आ, कितना हो जाएगा हमारा वन हो गया, तो एट आ गया, सेवन ज़ीरो एट एट जा सिक्सटी फोर सिक्स, आगे हमने थ्री डेसिमल तक ही लेना है तो zero point zero zero one eight, अगर आप फोर डेसिमल तक लोगे तो एक इंक्रीज हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो it is approximated two point zero zero one one तक लें, और यहाँ पे अगर थ्री डेसिमल तक लेंगे तो अप्रोक्सीमेशन आपका two point zero zero two हो जाएगा। इसकी वैल्यू आ गई हमारी thirty two point one five raise to power one upon five की वैल्यू ये होगी। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही आसान से क्वेश्चन है, अप्रोक्सीमेशन का एक क्वेश्चन जरूर आ जाता है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चंस के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।